नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। तथा भारत में आज दीपावली का पर्व मना रहा है। शायद आप लोग जानते ही होंगे, जब भगवान राम विजय पाकर वापस लौटे तो अयोध्या में दीपावली की तरह दीपक जलाया गया था। तब से ही यह प्रथा चली आ रही है। इसी प्रकार हम लोगों को भी भारत में हो रहे भ्रष्टाचार रूपी अंधकार के खिलाफ rti रूपी प्रकाश का प्रयोग कर भारत में हो रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ अवश्य कार्रवाई करते हुए दोषी पर नियमानुसार कार्रवाई करने का प्रयास करें, जिससे भारत भ्रष्टाचार मुक्त हो सके। यह केवल एक चार दो लोगों के काम नहीं है, क्योंकि भ्रष्टाचार में भारत अब अधिक आगे बढ़ता जा रहा है। यहाँ तक कि अब कोर्ट के कार्यालयों में भी भ्रष्टाचार तेज़ी से दीमक की तरह फैल रहा है। यह बड़ा हम लोगों का दुर्भाग्य है। इसलिए भ्रष्टाचार के खिलाफ अवश्य लड़ें तथा भारत को भ्रष्टाचार मुक्त करने में सहयोग अवश्य करें तथा इस चैनल को अब तक जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए और आप लोग आसानी से rti का प्रयोग कर भारत में हो रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ rti लगाकर मुझे एवं इस चैनल को भी सहयोग करें। चलिए, मैं आज एक वीडियो प्रखंड कार्यालय से सूचना की मांग करवाई थी, जिसमें प्रखंड कार्यालय प्रखंड पदाधिकारी, जिसे ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर भी कहते हैं, उन्होंने सो समय कोई सूचना नहीं दी, तो इनके खिलाफ हम लोग अपील कैसे करेंगे, यह आप लोग पूरा वीडियो बिना स्किप किए हुए देखेंगे तो अवश्य जान जाएंगे तथा समझ जाएंगे कि किस प्रकार प्रथम अपील आसानी से दायर किया जा सकता है। यह rti act के तहत प्रपत्र छः है, बिहार में यह लागू है। मैं बिहार राज्य से बिलोंग करता हूँ, इसलिए यह लिखा है। हालांकि किसी भी राज्य में हो, नियम वही है, सेम है, केवल फॉर्मेट अलग थोड़ा हो सकता है, लेकिन आप लोग सादे कागज़ पर भी टाइप कराकर हस्तलिखित करके भी प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। सेवा में अपीली पदाधिकारी, विभाग एवं कार्यालय, सह अनुमंडल पदाधिकारी, अनुमंडल पदाधिकारी का कार्यालय, उसका पूरा पता देंगे, पिन कोड अवश्य देंगे। मुझे कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है।
चूँकि मुझे कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है या कोई निर्णय प्राप्त हुआ है गलत दिया हो तो उसका यहाँ वर्णन करेंगे, जिससे मैं क्षुब्ध हूँ और यह अपील आपके समक्ष दायर करता हूँ। मेरे आवेदन का विवरण नीचे दिया गया है। आवेदक अपना नाम, यहाँ पूरा पता, पिन कोड अवश्य देंगे, ध्यान रखेंगे। लोक सूचना पदाधिकारी के नाम में जिस लोक सूचना पदाधिकारी को आप rti लगाए होंगे उसी का यहाँ नाम देना है, तो लोक सूचना पदाधिकारी सह प्रखंड विकास पदाधिकारी दे देना है। उनका पता प्रखंड कार्यालय नाथनगर भागलपुर, पिन कोड देंगे। निर्णय का विवरण जिसके विरुद्ध अपील दायर किया गया है, सौ समय कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है। यदि आपको कोई पत्रांक दिनांक से कोई निर्णय प्राप्त हुआ होगा तो उस पत्रांक दिनांक का यहाँ वर्णन करते हुए लिखेंगे। प्रपत्र का आवेदन समर्पित करने की तिथि, जिस दिन आपने rti लगाई थी वह तिथि देंगे। सूचना का ब्यौरा, जो भी आपने सूचना की मांग की होगी उसे लिख देंगे और अंत में लिख देंगे कि प्रपत्र को की प्रति संलग्न है, जो भी सूचनाएं मांगी गई थी उसकी प्रति संलग्न है, इस बिंदु बार दे देंगे। सूचना की मांग की गई थी, अवधि जिसके लिए सूचना की मांग की थी, जिस भी अवधि में सूचना की मांग की गई थी उसके 30 दिनों के अंदर लोक सूचना पदाधिकारी, जन सूचना पदाधिकारी पीआईओ को वांछित सूचना प्रदान करने का नियम है। यदि 30 दिनों के बाद सूचना प्रदान नहीं की जाती है तो अधिकतम आप 45 दिन का इंतजार करें और 45 दिन में यदि सूचना नहीं दी जाती है या गलत दी जाती है, भ्रामक दी जाती है तो आप प्रथम अपील कर सकते हैं। जिन्हें शीघ्र कार्रवाई करवाने की ज़रूरत है पदाधिकारियों पर तो वो डायरेक्ट धारा 18 के तहत शिकायत बाद भी कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, जब आपको वांछित सूचना अति आवश्यक हो, सूचना लेनी हो तो अपील करेंगे। अपील करने का कारण, प्रपत्र क में आवेदन समर्पित करने के 30 दिन के अंदर कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है या लोक सूचना पदाधिकारी के निर्णय दिनांक इतना से क्षुब्ध हों, दो में से जो भी बातें हों आप लिखेंगे यहाँ। आठ में सौ समय rti act का पालन नहीं करने से मैंने यह अपील दायर किया। अपील का आधार मामले से संबंधित तथ्य मांगा तथ्य मांगा गया था, तो इसमें लिख देंगे सौ समय rti act 2005 का पालन जानबूझकर नहीं करने के कारण शीघ्र सही वांछित सूचना प्रदान करें, जिसके लिए मैंने यह अपील किया है। अपील दायर करने की अंतिम तिथि 60 दिन होता है, इसलिए आप लोग 60 दिन के अंदर अवश्य अपील कर दें। प्रार्थना राहत जिसका अनुरोध किया गया है तो हम लोगों को वांछित सूचना चाहिए, इसलिए वांछित सूचना शीघ्र प्रदान करें, दोषी पर कार्रवाई भी हो। इस प्रकार करके हस्ताक्षर, अपना मोबाइल नंबर, पता, स्थान, दिनांक दे के प्रपत्र को जो प्रति भेजा जाता है उसे लगाएंगे, डाक रसीद भी लगाएंगे और पोस्टल ऑर्डर भी लगाएंगे।
और इसके लिए भी दस रुपये का शुल्क है, इसलिए आप लोग दस रुपये का पोस्टल ऑर्डर शुल्क के रूप में भी लिख देंगे। अंतिम में कहीं लिख सकते हैं नीचे, मैंने अभी नहीं लिखा है चूँकि राशन कार्ड का भी प्रयोग कर rti के द्वारा सूचना मांगी जाती है, लेकिन जिन्हें राशन कार्ड ना हो उसे दस रुपये का पीआईओ <coughs> को इंडियन पोस्टल ऑर्डर आईपीओ देना होगा या नॉन रजिस्ट्री स्टाम्प देना होगा, या आप चेक से भी भुगतान कर सकते हैं। लेकिन ये लोग अधिकतर इंडियन पोस्टल ऑर्डर, भारतीय पोस्टल ऑर्डर ही मांगा करते हैं। यहाँ तक कि नगद भी लेने का प्रावधान है, लेकिन ये लोग मनमानी करते हैं। इसलिए आप लोग भी rti का प्रयोग कर भारत में हो रहे भ्रष्टाचार रूपी अंधकार को मिटाने के लिए सूचना अधिकार अधिनियम 2005 rti act का प्रयोग कर भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी लाएं तथा भ्रष्टाचार रूपी अंधकार को मिटाने के लिए rti रूपी दीपक जलाने का प्रयास आज दीपावली के दिन अवश्य करें, जिससे भारत में खुशियों का माहौल हो और भ्रष्टाचार रूपी राक्षस, अंधकार रूपी राक्षस का निवारण हो। जय हिंद।